Hello friends, I am Doctor Neha Joshi and welcome all Doctor Neha Joshi Care Clinic. आज के टॉपिक में मैं बात करूंगी skin infection के बारे में। skin infection बहुत ही कॉमनली होते हैं और आप, मैं और हम सब, हमारे आसपास के सभी लोग कभी ना कभी इससे डेफिनेटली सफ़र किए हुए रहते हैं। तो skin infection के लिए ऐसी कौन सी होम रेमेडीज़ हैं जो आपके घर में, आपके आसपास अवेलेबल हैं और आप इनका प्रयोग कैसे कर सकते हैं, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। अगर आपको नहीं पसंद आता है तो भी डेफिनेटली कमेंट करें। आपके जो सजेशन आएंगे, जो कमेंट्स आएंगे, उसी के आधार पर मैं इम्प्रूवमेंट कर पाऊँगी। तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। skin infection के लिए जो सबसे पहली होम रेमेडी है जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं वो है हल्दी। हल्दी हम सब जानते हैं स्किन के लिए कितनी अच्छी होती है। इसका आप एक्सटर्नल एप्लीकेशन भी कर सकते हैं, मतलब आपको हल्दी लगानी है जहाँ पर भी आपको इन्फेक्शन हुआ है, या फिर आप इसका इंटरनल प्रयोग कर सकते हैं। इंटरनल प्रयोग आप हल्दी वाले दूध में कर सकते हैं, जिसका प्रोसीजर, जिसको बनाने का सही तरीका मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में बताया था। प्लीज़ इस वीडियो को देखें और आपको इससे पता चलेगा कि हल्दी वाला दूध कैसे बनाते हैं, उसका एग्जैक्टली सही आयुर्वेदिक प्रोसीजर क्या है। गलत प्रोसीजर नहीं कि एक गिलास में बस हल्दी डाल दी, वो नहीं, एग्जैक्ट सही आयुर्वेदिक प्रोसीजर क्या है वो आपको पता चलेगा। ठीक है, पहली होम रेमेडी है हल्दी, आपको इसका प्रयोग करना है। इसको लगाने का तरीका भी मैं आपको बता देती हूँ। ज़्यादातर लोग ये गलती करते हैं कि हल्दी को डायरेक्टली लगा लेते हैं, उससे भी फ़ायदा है, साइड इफेक्ट कुछ नहीं करेगी, लेकिन उसको अगर आपको इसका इफेक्ट बढ़ाना है तो आप इसमें गौमूत्र का प्रयोग करें। गौमूत्र आपको किसी बहुत सारी कंपनियों का अवेलेबल होता है आजकल। अगर डायरेक्ट अवेलेबल है आपके घर में, घर के आसपास या घर में कोई गाय बंधी हुई है तो बहुत ही अच्छा है। गौमूत्र हमेशा फ्रेश इस्तेमाल किया जाता है। रखा हुआ गौमूत्र कोई कितना भी बोले पवित्र है, ये है वो है, पर गौमूत्र अगर पाँच या दस मिनट से भी ज़्यादा रखा हुआ है तो वो ख़राब हो जाता है। इस कंडीशन में आपको गौमूत्र अर्क का इस्तेमाल करना होता है, गौमूत्र का नहीं। ठीक, ये एक छोटी सी एक टिप है जो मैं आपको बताना चाहूँगी इसमें। तो आप हल्दी के साथ में आधा चम्मच गौमूत्र अर्क को मिला लें और डायरेक्ट गौमूत्र ले रहे हैं तो दो से तीन बूंद गौमूत्र को मिला लें। उसको मिलाने के बाद जहाँ पर आपको वायरल या फंगल इन्फेक्शन है उसके ऊपर इसका लेप करें। आधे घंटे बाद जब ये अच्छे से सूख जाए तब इसे रगड़ रगड़ कर छुटा दें। याद रखिए पानी से नहीं छुटाना है, इसे रगड़ रगड़ कर छुटाना है, जिससे वहाँ पर जो ऊपर की स्किन लेयर है जिसमें इन्फेक्शन है वो पूरी तरीके से वहाँ से निकल जाए। ठीक, पहली ये हुई। दूसरी होम रेमेडी जिसका आपको इस्तेमाल करना है वो है बाकुची। बाकुची जनरली घरों में अवेलेबल नहीं होती है, आप इसे किसी लोकल केमिस्ट से प्राप्त कर सकते हैं या पंसारी की दुकानों पर भी आसानी से मिल जाती है। मार्केट में बहुत सारे ब्रांड नेम से भी अवेलेबल है और प्लेन बाकुची के नाम से भी बहुत सारी कंपनियों ने लॉन्च करी है। आपको ईजीली किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पे मिल जाएगी।
आपको बाकुची का प्रयोग करना है सुबह शाम एक, अगर कैप्सूल फॉर्म में ले रहे हैं तो एक एक कैप्सूल सुबह शाम लें। एक बात याद रखें, बाकुची पानी के साथ ली जाती है, दूध के साथ नहीं ली जाती है। पानी में भी ठंडे पानी के साथ इसको लेना होता है और हमेशा ठंडे मौसम में लेना होता है, यानी कि मॉर्निंग में सुबह छः से सात बजे का टाइम जब टेम्परेचर कम होता है, या फिर शाम के टाइम छः से सात बजे का टाइम या आठ बजे तक का टाइम जब टेम्परेचर कम होता है। इसे हमको बिल्कुल खाली पेट नहीं लेना है, किसी ना किसी चीज़ के खाने के बाद लेना है, ठीक है। दूसरी होम रेमेडी बाकुची। अगर आप बाकुची लगाएंगे तो भी आपको बहुत ज़्यादा इफेक्ट मिलेगा। बाकुची को भी गौमूत्र अर्क के साथ में मिलाकर आप लगा सकते हैं। अगर गौमूत्र अर्क अवेलेबल नहीं है तो आप केवल बाकुची चूर्ण को सादे पानी के साथ मिलाकर भी लगा सकते हैं। एक तीसरी होम रेमेडी है मंजिष्ठा। मंजिष्ठा भी आपको बहुत सारे कंपनी की अवेलेबल हो जाती है, मार्केट में सभी ने लॉन्च कर रखी है। मैं हमेशा प्रिस्क्राइब करती हूँ हिमालय कंपनी की मंजिष्ठा, ये मेरी फेवरेट है और बहुत सारे बहुत ही इसका एक तो टेस्ट अच्छा दिया है उन्होंने, फ्लेवर अच्छा है, टेक्सचर अच्छा है, तो लेने में आसानी होती है और कॉस्ट इफेक्टिव भी है। पर हिमालय कंपनी के अलावा भी आपको दूसरी कंपनियों की मंजिष्ठा मिल जाएगी, आप इस मंजिष्ठा का प्रयोग करें। अगर आप आयुर्वेद में जाते हैं, आप प्योर आयुर्वेद लेना चाहते हैं तो आपको मंजिष्ठादि चूर्ण के नाम से भी टैबलेट इसकी इसका पाउडर मिल जाएगा, इसको आप प्रयोग करना है। मंजिष्ठा भी दूध के साथ नहीं ली जाती, पानी के साथ लेना है। एक एक चम्मच सुबह शाम कैप्सूल में या टैबलेट फॉर्म में ले रहे हैं तो एक एक टैबलेट सुबह शाम आपको इसका प्रयोग करना है। चौथी होम रेमेडी है नीम। नीम को तो आप किसी भी तरीके से प्रयोग कर सकते हैं skin infection के लिए। इसको आप खा इसकी पत्तियों को आप चबा सकते हैं, इसकी छाल का काढ़ा बना सकते हैं, इसके पाउडर ले सकते हैं, सारी हर तरीके से इफेक्टिव है। मैं हमेशा आपको एडवाइस करूंगी कि आप इसकी छाल का काढ़ा बनाकर प्रयोग करें। इसका काढ़ा बनाएं, दो से सुबह दस एम एल, शाम को दस एम एल, दोनों टाइम खाना खाने के बाद इसका प्रयोग करें। इसे पानी के साथ ही लेना होता है, इसके साथ में और कोई चीज़ ऐड नहीं की जाती, सिर्फ इसका छाल का काढ़ा बनाकर प्रयोग करें। अगर आपको छाल का काढ़ा पसंद नहीं आता है क्योंकि ये ज़्यादा कड़वा होता है, ज़्यादा कसैला होता है, तब आप इसकी पत्तियों का भी प्रयोग कर सकते हैं। एक्सटर्नल एप्लीकेशन में भी आप नीम को लगा सकते हैं, पर एक बात याद रखनी है, नीम का जो स्वरस निकलता है या उसका जूस निकलता है उसको नहीं लगाना होता है। इसको ना नीम का आप इसका लेप जैसा बना लें, उस लेप को बनाकर लगाएं। इसका जो लिक्विड निकलता है उसको नहीं लगाना होता है, इसका जो लेप बन जाता है गाढ़ा सा, उसका प्रयोग करें। इसके साथ में गौमूत्र को ऐड कर भी सकते हैं, नहीं करना चाहें तो नहीं करें, अकेले में अकेले में भी ये काफ़ी इफेक्टिव है। अगर आप आयुर्वेद मेडिसिन में जाएंगे तो एक मेडिसिन है आरोग्यवर्धिनी वटी। आप किसी भी तरीके के skin infection के लिए इसका प्रयोग कर सकते हैं। मैं फिर से नाम बता देती हूँ, आरोग्यवर्धिनी वटी। दो दो टैबलेट सुबह शाम खाना खाने के बाद आपको प्रयोग करनी है। ये सभी प्रकार के skin infection के लिए बेनिफिट होती है, आप इसे किसी भी कंडीशन में ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप आरोग्यवर्धिनी के अलावा कुछ और लेना चाहते हैं तो आप वंग भस्म, अभ्रक भस्म का प्रयोग कर सकते हैं, पर इनका प्रयोग आपको डॉक्टर के कंसल्ट पे ही करना चाहिए। आप अगर जो लोकल केमिस्ट वाले होते हैं वो अक्सर आपको ये दे देंगे, लेकिन आपको इनका प्रयोग डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही करना चाहिए क्योंकि ये मेटेलिक होते हैं और आपकी किडनी और लिवर में साइड इफेक्ट भी पहुंचा सकते हैं।
ठीक है, मैं आपको समराइज कर देती हूँ आपको क्या क्या करना है। आप हल्दी का प्रयोग कर सकते हैं, मंजिष्ठा का प्रयोग कर सकते हैं, बाकुची का प्रयोग कर सकते हैं और टैबलेट फॉर्म में लेना चाहें तो आरोग्यवर्धिनी वटी और वंग भस्म का प्रयोग कर सकते हैं। एक चीज़ मैं भूल गई जो बहुत इफेक्टिव है और हद से ज़्यादा इफेक्टिव है, इतनी ज़्यादा कि शायद आप डॉक्टर को दिखाने की भी ज़रूरत ना पड़े, वो है चूना। आपको जहाँ कहीं भी आपको फंगल इन्फेक्शन हो रखा है वहाँ पर आपको थोड़ा सा चूना, उसके साथ में कुछ दो या तीन चुटकी हल्दी मिलाकर और थोड़ी सी एक या दो चुटकी फिटकरी मिलाकर, ठीक है, तीनों चीज़ें आप नोट डाउन कर लें। आपको फर्स्ट थिंग चूना लेना है, दूसरी चीज़ हल्दी लेनी है, तीसरी आपको फिटकरी लेनी है। इन तीनों को मिलाकर जहाँ कहीं भी आपको फंगल इन्फेक्शन हो रखा है, किसी भी प्रकार की दांत खाद खुजली है, आप वहाँ पर इसको लगा दें। दस से पंद्रह मिनट के बाद इसको पानी के साथ धो दें। विद इन सिंगल एप्लीकेशन में आपका इन्फेक्शन दूर हो जाएगा। ठीक है, ये मेरी आज की तरफ से टिप थी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। Thank you very much. Okay, stay healthy and be happy. This is all from my side. Good.